हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल engineers point में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में UPPCL का जो पेपर हुआ था आपका 25 नवंबर 2019 को, जो आपका इवनिंग शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उसका हम यहाँ पे सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो आपका जो यहाँ पे जो मॉर्निंग शिफ्ट का जो पेपर हुआ था, जो मॉर्निंग शिफ्ट में जो पेपर हुआ था 25 नवंबर 2019 को, जो मॉर्निंग शिफ्ट में जो आपका पेपर हुआ था उस पेपर का हमने सॉल्यूशन अपलोड कर दिया है। तो अभी अगर अभी तक आपने वो हमारे जो 25 नवंबर 2019 के पेपर का जो मॉर्निंग शिफ्ट का जो पेपर था उसका वीडियो नहीं देखा है तो आपको उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको UPPCL previous year paper के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आपको वो वीडियोस उसमें मिल जाएंगे। तो आप जाकर के अगर मॉर्निंग की शिफ्ट का पेपर का भी अगर सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे जाकर के आप उसको भी देख सकते हो। यहाँ पे हम इस वीडियो में जो आपका 25 नवंबर 2019 को इवनिंग शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उस पेपर का हम यहाँ पे सॉल्यूशन करने वाले हैं। और यहाँ पे जो आपके टेक्निकल के 150 क्वेश्चन पूछे गए थे उन 150 क्वेश्चन का हम यहाँ पे इस वीडियो में सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला टेक्निकल का क्वेश्चन आता है, अर्थ रेसिस्टेंस पर निर्भर नहीं करता है। तो आपका जो अर्थ रेसिस्टेंस होता है वो किस चीज पर निर्भर नहीं करता है? अर्थ इलेक्ट्रोड की गहराई पर, जो हमारी अर्थ इलेक्ट्रोड की गहराई होती है उसमें निर्भर नहीं करता है, या फिर नमी पे नहीं करता है, तापमान पे कर, नहीं करता है, ऑपरेशन ऑफ टाइम पर नहीं करता है। तो हमारा जो अर्थ इलेक्ट्रोड का जो अर्थ का जो रेसिस्टेंस होता है ये हमारा उसके ऑपरेटिंग टाइम पर निर्भर नहीं करता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। बाकी हमारे जो तीन ऑप्शन है, अर्थ इलेक्ट्रोड की गहराई, नमी और तापमान, इन तीनों पर क्या करता है हमारा अर्थ का रेसिस्टेंस डिपेंड करता है, यानी कि निर्भर करता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है आइसोलेटर ऑपरेट्स ऑन कंडीशन। तो यहाँ पे आइसोलेटर हमारा कौन सी कंडीशन में ऑपरेट करता है? तो आपको पता है आइसोलेटर जो होते हैं ये क्या होते हैं, हमारे नो लोड की कंडीशन में ऑपरेट करते हैं, यानी कि नो लोड पे ऑपरेट करते हैं। और इसका यू, उसका यूज क्यों करते हैं हम? ताकि आइसोलेटर का यूज हम सेफ्टी पर्पस के लिए करते हैं, यानी कि जब हम सप्लाई को डिसकनेक्ट कर देते हैं तो उसके बाद भी अगर कोई सप्लाई को ऑन कर दे अचानक से बिना किसी इंफॉर्मेशन के, तो हम क्या करते हैं आइसोलेटर का यूज करते हैं, ताकि ताकि हम जब भी सप्लाई पर मेंटेनेंस करने जाए तो पहले आइसोलेटर को डिसकनेक्ट कर दे, ताकि अगर कोई सप्लाई ऑन भी कर दे तो भी हमारी लाइन जो है वो डिसकनेक्ट रहे। तो यहाँ पे आइसोलेटर का यूज कहाँ किया जाता है, नो लोड पर किया जाता है। और सेफ्टी पर्पस के लिए हम इस सेफ्टी या मेंटेनेंस पर्पस के लिए हम इसका यूज कर सकते यूज करते हैं। और यहाँ पे बात करता हूँ ऑन लोड की, तो ऑन लोड पे हम किसको यूज करते हैं, सर्किट ब्रेकर का जो है ये किस पे यूज किया जाता है, ऑन लोड पे यूज किया जाता है। इस वजह से सर्किट ब्रेकर को ऑनलाइन स्विच भी कहा जाता है और आइसोलेटर को ऑफलाइन स्विच भी कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है A four pole generator with सोलह coils has two layer lap winding. यहाँ से आपको ये ध्यान है two layer lap winding, the pole pitch is. तो आपको यहाँ पे पोल पिच कैलकुलेट करना है। तो पोल पिच का जो फॉर्मूला होता है हमारे पास, तो पोल पिच बराबर क्या होता है हमारे पास, कंडक्टर्स, कंडक्टर्स पर पोल, हमारे पास ये इसका फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो कंडक्टर निकालें, कंडक्टर कितने हैं, क्योंकि हमको पोल जो है क्वेश्चन में दिए हुए हैं, पोल हमारे पास कितने हैं, यहाँ पे चार पोल है। तो सबसे पहले आपको पता है कि सोलह कोयल है और दो सोलह कोयल है और डबल लेयर वाइंडिंग है। तो यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं कंडक्टर्स की, तो कंडक्टर्स कितने हो जाएंगे हमारे पास, कंडक्टर्स हो जाएंगे सोलह कोयल है और डबल लेयर वाइंडिंग है, तो कंडक्टर्स की संख्या कितनी हो जाएगी, दो गुनी हो जाएगी, यानी कि बत्तीस पा हमारे पास कंडक्टर हो जाएंगे। और पोल कितने हैं हमारे पास, यहाँ पे चार है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे। तो सिंपली क्या हो जाएगा हमारा सोलह डिवाइडेड बाई, यहाँ पे कितना हो जाएगा बत्तीस डिवाइडेड बाई, ये हो जाएगा बत्तीस डिवाइडेड बाई चार, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, यहाँ पे कितना आ जाएगा पोल पिच आठ आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा पोल पिच कितना हो जाएगा कैलकुलेट होकर के, तो यहाँ पे हमको पोल पिच मिल जाएगा आठ। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the air gap in sleeve bearing machine is checked by. जो हमारी स्लीव बियरिंग मशीन होती है, एक हमारी बॉल बियरिंग मशीन होती है और एक हमारी स्लीव बियरिंग, बियरिंग मशीन होती है। तो हमारी स्लीव बियरिंग मशीन होती है, इसमें एयर गैप जो हम चेक किया जाता है ये हमारा फिलर गेज के द्वारा चेक किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया हमारे पास, इसका ए सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास natural air cooling is used for transformer of rating up to. तो हमारे पास जो ट्रांसफार्मर में नेचुरल कूलिंग जो होती है ये कितनी रेटिंग तक के ट्रांसफार्मर में यूज की जाती है। तो यहाँ पे हमारे पास जो नेचुरल कूलिंग का जो यूज करते हैं ये हम कितनी पाँच से लेकर के दस केवीए ट्रांसफार्मर के लिए यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और अगर बात करता हूँ मैं दस केवीए से ज्यादा के लिए, तो दस केवीए से दस केवीए की रेटिंग से ज्यादा के लिए हम किसका यूज कर सक-, यूज करते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फोर्स एयर कूलिंग का यूज करते हैं, फोर्स्ड एयर कूलिंग का यूज करते हैं हम यहाँ पे। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है the minority carriers in P type of semiconductors are. तो यहाँ पे बात करता हूं मैं अगर पी टाइप सेमीकंडक्टर की, तो पी टाइप में हमारे मेजोरिटी में क्या होते हैं, तो मेजोरिटी में हमारे पास होल्स होते हैं, और माइनॉरिटी क्या होते हैं हमारे पास, माइनॉरिटीज होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। उसी प्रकार अगर मैं बात करता हूं एन टाइप की, तो एन टाइप में हमारे पास मेजोरिटी में क्या होते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास मेजोरिटी में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और माइनॉरिटी में क्या होते हैं हमारे पास, होल्स होते हैं। तो यहाँ पे हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, पी टाइप आपसे पूछा गया तो पी टाइप में माइनॉरिटी क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो यहाँ पे हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका सही आंसर होगा, इलेक्ट्रॉन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है मोटर में कम, में कम्यूटेटर सतह के एक समान टिके रहने और रिज गठन से बचने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो यानी कि हमारी जो मोटर होती है उसमें कम्यूटेटर सरफेस होती है उसके एक समान टिके रहने और उसमें रिजिड जो हमारा रिज गठन होता है, यानी कि रिज गठन को हम क्या बोलते हैं, रिजिड फॉर्मेशन। जो रिजिड फॉर्मेशन होता है उससे बचने के लिए हम, हमको किसकी आवश्यकता होती है? तो इसके लिए हमको आवश्यकता होती है ब्रश स्टैगरिंग की आवश्यकता होती है। क्या होता है हमारे पास, ये होते हैं हमारे पास ब्रश स्टैगरिंग, इसे क्या कहते हैं, ब्रश स्टैगरिंग की हमको आवश्यकता होती है। किससे बचने के लिए? हमारे कम्यूटेटर के समान, मतलब हमारे कम्यूटेटर जो होते हैं वो एक समान टिके रहे और उसमें जो गठन, रिज गठन है, रिज गठन को क्या बोला जाता है हमारे यहाँ पे, रिज गठन को बोला जाता है रिजिड फॉर्मेशन। इसको क्या बोला जाता है, रिज गठन को, तो यहाँ से इसको बोला जाता है रिजिड फॉर्मेशन। तो इससे बचने के लिए हम किसका यूज करते हैं, तो इससे बचने के लिए हम ब्रश स्टेर, ब्रश स्ट्रिंग स्टैगरिंग का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पे ब्रश स्टैगरिंग को क्या बोलते हैं, ब्रश असम्मुखी हिंदी में बोला जाता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, a synchronous motor will deliver maximum power when. तो जो हमारी सिंक्रोनस मोटर होती है मैक्सिमम पावर कब डिलीवर करती है? तो यहाँ पे आपको सिंक्रोनस मोटर का डायग्राम बना के बता देता हूँ कि ये हमारे पास सिंक्रोनस मोटर का रिएक्टेंस हो गया, ये हमारा आर्मेचर का रेसिस्टेंस हो गया और ये हमारी मोटर होगी। तो यहाँ पे क्या होता है हमारे पास, यहाँ से हम इनपुट वोल्टेज देते हैं वी एंगल जीरो, और ये हमारे पास क्या होता है, जो मोटर में ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, ये क्या होता है मोटर के आउटपुट साइड पे क्या होता है हमारे पास यहाँ पे E F angle of minus del, और ये हमारे पास क्या होता है यहाँ पे आर ए होता है और ये होता है जे एक्सेस होता है। जब इनका इक्विवेलेंट है तो क्या आ जाएगा हमारा जेड एस बराबर क्या हो जाएगा, आर प्लस जे एक्सेस हो जाएगा, और इसको हम क्या लिख सकते हैं मोड में जेड एंगल थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ से आपको अब बात करते हैं मैक्सिमम पावर डिलीवर की। तो जो मैक्सिमम पावर डिलीवर होती है तो हमारा क्या होगा, जब ये डेल बराबर किसके हो जाएगा, थीटा के बराबर हो जाएगा, और थीटा क्या होता है हमारा इंटरनल एंगल होता है, यानी कि अगर हमारा ये डेल बराबर क्या हो जाता है, थीटा हो जाता है, तो उस टाइम पे क्या होती है हमारी मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगी सिंक्रोनस मोटर के अंदर। तो ये थीटा क्या होता है हमारा यहाँ पे इंटरनल एंगल होता है और डेल क्या होता है हमारा लोड एंगल होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जब लोड एंगल और यहाँ पे हमारा इंटरनल एंगल थीटा ये दोनों बराबर होंगे तभी हमारी क्या होगी सिंक्रोनस मोटर में पावर जो है मैक्सिमम पावर फ्लो होगी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in case of transformer Buchholz relay is used to protect. जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है इसमें बकोज रिले किसको प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होती है, तो हमारी बकोज रिले किससे प्रोटेक्ट करती है ट्रांसफार्मर को, तो ये प्रोटेक्ट करती है इनसफिशिएंट फॉल्ट को। यानी कि इनसफिशिएंट का फॉल्ट का मतलब होता है जो हमारे इंटरनल फॉल्ट होते हैं जो कि धीरे धीरे होते हैं, यानी कि जो धीरे धीरे इंटरनली फॉल्ट होते हैं उनसे बचाने का क्या काम कौन करती है हमारी बकोज रिले यहाँ पे वर्क करती है। और बकोज रिले की बात करता हूँ मैं तो बकोज रिले क्या होती है हमारी एक गैस ऑपरेटेड रिले होती है। क्या होती है हमारी एक गैस ऑपरेटेड रिले होती है, और इसका यूज जो किया जाता है ये किया जाता है 500 केवीए से ज़्यादा के जो ट्रांसफार्मर होते हैं उस पर बकोज रिले का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा बकोज रिले किसकी, किससे प्रोटेक्शन करते हैं, इनसफिशिएंट फॉल्ट, यानी कि जो धीरे धीरे फॉल्ट होते हैं ट्रांसफार्मर के अंदर उनसे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगले क्वेश्चन है, स्काडा तकनीक का पहली बार किसके लिए उपयोग किया गया था? जो हमारा जो स्काडा होता है इसका पहली बार यूज कहाँ किया गया था? तो सबसे पहले स्काडा का उपयोग किया गया था मौसम की भविष्यवाणी के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब बात करता हूं मैं यहाँ पे स्काडा, तो स्काडा की फुल फॉर्म क्या होती है? तो स्काडा की फुल फॉर्म होती है हमारे पास supervisory, supervisory control and data acquisition, and data acquisition, ये हमारे पास इसकी फुल फॉर्म होती है स्काडा की। तो आपको एग्जाम में स्काडा की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। तो यहाँ पे स्काडा की फुल फॉर्म होती है supervisory control and data acquisition. अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, ड्राइंग से पता चलता है कि पुर्जों को उसके अनुपात में कैसे जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे क्या, अगर हम किसी भी ड्राइंग करते हैं तो वहाँ हमारे पास कोई भी जो लेआउट असेंबली होती है उसकी ड्राइंग से हमें ये पता पड़ता है कि हमारे कोई भी पार्ट्स होता है उसको किन किस रेशो में जोड़ना होता है। तो यहाँ पे किससे पता पड़ता है, ये हमारी लेआउट असेंबली से, यानी कि लेआउट असेंबली से हमें क्या ये पता पड़ता है कि अगर हमारे पास उसका लेआउट असेंबली का ड्राइंग होगा पहले से तो हमें ये पता रहेगा कि हमको किस पार्ट्स को मशीन में कैसे जोड़ना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ballistic test are used in magnetic measurement of. जो हमारा बैलास्टिक टेस्ट होता है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक सर्किट के अंदर, तो किसके मेजरमेंट के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं? तो ये हमारा यूज होता है, एक तो हमारा फ्लक्स डेंसिटी बी को कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है, उसके अलावा ये हमारा बी एच कर्व को, बी एच कर्व को, बी एच कर्व जब हम ड्रॉ करते हैं तो उसके लिए हमको बैलास्टिक टेस्ट की आवश्यकता होती है, या फिर किसके लिए यूज होता है हमारा हिस्टेरेसिस लूप के लिए किसका यूज, किसकी जरूरत पड़ती है हमको, यहाँ पे बैलास्टिक टेस्ट की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। Determination of flux density B हो गया, magnetization of force and B H curve and hysteresis loop of the system. तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और जब हम बैलास्टिक गैल्वेनोमीटर से जब हम फ्लक्स डेंसिटी को कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास जो बी का जो फॉर्मूला आता है जब हम फ्लक्स डेंसिटी को कैलकुलेट करते हैं बैलास्टिक गैल्वेनोमीटर से, तो यहाँ पे फ्लक्स डेंसिटी क्या होती है हमारे पास फाइव अपॉन ए होता है। तो यहाँ पे फाइव की वैल्यू क्या होती है हमारे K R two theta upon में two pi N S into A, जहाँ पे के क्या होता है हमारा एक कांस्टेंट होता है, are to क्या होता है हमारा जो सेकेंडरी साइड का जो रेसिस्टेंस होता है वो are to होता है, और थीटा यहाँ पे क्या होता है डिफ्लेक्शन होता है, एन एस क्या होता है हमारे सेकेंडरी साइड पे जो टर्न्स होते हैं वो सेकेंडरी साइड के टर्न्स को यहाँ पे एन, एन एस से डिनोट किया जाता है, और ए क्या होता है हमारे पास यहाँ पे एरिया होता है।
तो यहाँ पे ये हमारा फ्लक्स डेंसिटी को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है। और जो बैलास्टिक गैल्वेनोमीटर होता है हमारा, जो बैलास्टिक टेस्ट में जो बैलास्टिक गैल्वेनोमीटर का यूज कर सक-, यूज करते हैं, ये क्या करता है हमारा ऑलवेज डीसी को ही मेजर करता है, यानी कि डीसी कह सकते हैं या फिर हम किससे एवरेज वैल्यू से क्या होता है ये डिफ्लेक्ट होता है, यानी कि सदैव डीसी को ही रीड करता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, for a medium transmission line the parameter the for a medium transmission line the parameter A, जो हमारा जो मीडियम ट्रांसमिशन लाइन होती है उसमें जो ए पैरामीटर होता है वो किसके इक्वल होता है। तो आपको पता है कि ये ए बी सी और डी हमारे पास ये ट्रांसमिशन पैरामीटर होते हैं, टी पैरामीटर होते हैं। तो हमारा ए और डी की जो ये यूनिट होती है ये क्या होती है, यूनिट लेस होते हैं। और जो बी की यूनिट होती है हमारे पास, जो बी की क्या यूनिट होती है ओम में होता है, बी और सी क्या होता है हमारा महो में होता है। तो यहाँ से हमारे ए जो किस ए जो है ये किसके बराबर होता है, ए हमारा डी के बराबर होता है। और जब ए, ए, ए हमारा जब डी के बराबर होता है तो इस, इस कंडीशन को क्या बोला जाता है, तो ये, ये हमारी कौन सी कंडीशन होती है, तो ये हमारी सिमेट्रिकल कंडीशन होती है। कौन सी होती है, सिमेट्रिकल कंडीशन होती है। और अगर हमारा A D minus B C होता है तो इसे कौन सी कंडीशन बोला जाता है, इसे रेसिप्रोकल की कंडीशन बोला जाता है, रेसिप्रोकल। तो ये भी आपको साथ में यहाँ से याद रखना है। तो यहाँ पे ए किसके बराबर हो जाएगा, ए डी के बराबर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है the commutator pitch for simplex wave winding is equal to, जो हमारी सिंप्लेक्स वेव वाइंडिंग होती है तो इसमें कम्यूटेटर पिच किसके बराबर होती है, तो ये होती है हमारी एवरेज पिच के बराबर होती है। तो यानी कि हमारी जो यहाँ पे कम्यूटेटर पिच जो वाई सी से जिसे डिनोट किया जाता है ये हमारी बराबर होती है वाई ए के बराबर होती है सिंप्लेक्स वेव वाइंडिंग के लिए। और यहाँ पे हमारे पास जो एवरेज पिच का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एवरेज पिच बराबर होता है हमारे पास back pitch plus front pitch divided by दो। ये हमारे पास यहाँ से एवरेज पिच का फॉर्मूला होता है। उसके या तो हमारे पास हम ये लिख सकते हैं या फिर हमारे पास इसी का एक फॉर्मूला और होता है, जो हमारे पास एवरेज पिच होती है उसका एक फॉर्मूला और होता है। तो वो फॉर्मूला क्या होता है वो मैं आपको लिख के करके बता देता हूँ। हमारे पास जो दूसरा फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, ये होता है Z plus minus two into plex. Plex क्या होता है ये भी मैं आपको बताता हूँ। अपॉन में डिवाइड में होता है पी पोल होते हैं। जेड क्या होता है, नंबर ऑफ कंडक्टर्स हो गया, यहाँ पे टू इंटू प्लेक्स क्या होगा, जैसे आपको सिंप्लेक्स दिया हुआ है तो उसके लिए वन हो जाएगा, ड्यूप्लेक्स का मतलब दो हो जाएगा। तो प्लेक्स की जगह क्या रखते हैं, जो भी हमको क्वेश्चन में दिया हुआ चाहे ड्यूप्लेक्स दिया हुआ तो यहाँ पे दो प्लेक्स की जगह क्या रखेंगे, दो रखेंगे, थ्रीप्लेक्स की जगह तीन रखेंगे, क्वाड्रप्ची की जगह यहाँ पे चार रखेंगे। तो हम ये प्लेक्स क्या होता है जो भी हमको यहाँ पे वाइंडिंग दी हुई होती है। तो यहाँ पे ये दोनों फॉर्मूले आप यहाँ पे याद रख सकते हो एवरेज पिच के। अब क्वेश्चन में नेक्स्ट क्वेश्चन है, Is a protective device which conduct the high voltage surge on the power system to ground. तो वो कौन सा डिवाइस है जो कि जो हाई वोल्टेज होता है उसको ग्राउंड में भेज देता है? तो ये होता है हमारे पास lightning arrester. Option number D हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो जब भी हमारे पोल्स पे या टावर्स पे कहीं पर भी लाइटनिंग गिरती है तो वो क्या कर देता है, सीधा जो हाई वोल्टेज होता है उसको ग्राउंड में भेज देता है। तो वो कौन सा डिवाइस होता है हमारा, लाइटनिंग अरेस्टर होता है। और यही हमारा क्या होता है, जीएसएस पर, जीएसएस पर ये हमारा फर्स्ट प्रोटेक्शन डिवाइस के रूप में यूज भी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, the information to be made available for certain heavy purchase through the newspaper. अगर कोई भी कंपनी को कोई भी हेवी सामान को खरीदना है तो उसके वो जो कंपनी है वो क्या करती है, न्यूज़पेपर में अपना एक नोटिस निकालती है। तो उस नोटिस को क्या कहा जाता है, तो उस नोटिस को हम क्या करते हैं, टेंडर नोटिस कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। यानी कि जिस भी कंपनी को अगर कोई भी हेवी सामान परचेस करना है तो वो क्या करती है, न्यूज़पेपर में अपना एक टेंडर के थ्रू शॉर्ट नोटिस निकालती है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रत्यक्ष प्रतिरोधन तापन। तो इसका मतलब होता है हमारे पास डायरेक्ट रेसिस्टेंस हीटिंग में विद्युत धारा किससे होकर के गुजरती है। तो जो डायरेक्ट रेसिस्टेंस हीटिंग होती है तो उसमें जो करंट फ्लो करती है वो किसमें से होकर के फ्लो करती है। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं डायरेक्ट रेसिस्टेंस हीटिंग की, तो ये हमारे पास कुछ इस प्रकार से डायरेक्ट रेसिस्टेंस हीटिंग में क्या होता है, हमारे पास ये दो, ये हमारे पास दो इलेक्ट्रोड होते हैं और यहाँ पे क्या होता है हमारे पास, यहाँ पे हाई रेसिस्टेंस का पाउडर भरा होता है और नीचे हमारे पास क्या होता है, चार्ज भरा होता है। तो जो डायरेक्ट कर, और यहाँ से क्या होती है, हम सप्लाई को कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, हम सप्लाई कनेक्ट करते हैं और ये हमारे पास क्या होता है, हाई रेसिस्टेंस पाउडर होता है। यहाँ पे हाई रेसिस्टेंस पाउडर और ये क्या होता है, हमारा चार्ज होता है। तो ये हमारा यहाँ पे डायरेक्ट रेसिस्टेंस हीटिंग में जो करंट फ्लो करती है किससे करती है, हमारी चार्ज के थ्रू फ्लो करती है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है relative permeability of a diamagnetic material is slightly. तो जो आपके डायामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं, यहाँ पे अगर बात करूँ जो डायामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं इनकी जो म्यू आर होती है ये क्या होती है, लेस देन वन होती है। इसी प्रकार एक हमारे पैरामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं तो उनके लिए जो म्यू आर होती है रिलेटिव परमेबिलिटी, ये क्या होती है हमारी स्लाइटली ग्रेटर देन वन होती है। और एक होते हैं हमारे फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की जो म्यू आर होती है ये ग्रेटर ग्रेटर देन क्या होती है, वन होती है, यानी एक से बहुत ज्यादा होती है। तो यहाँ पे डायामैग्नेटिक मटेरियल के लिए क्या हो जाएगा, लेस देन यूनिटी हमारे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आईडीएमटी रिले का फुल फॉर्म क्या है। तो आईडीएमटी रिले का फुल फॉर्म होता है inverse definite minimum time relay. तो ये इसका फुल फॉर्म होता है, यानी कि inverse definite minimum time relay. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा, inverse definite minimum time relay. अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, half adder is a logic circuit that accept single bit input. जो हाफ एडर होता है उसमें इनपुट हम कितने बिट का देते हैं, three bit, two bit, four bit या फाइव बिट। तो मैं यहाँ पे आपको हाफ एडर बना के बता देता हूँ। ये क्या होता है हमारे पास, कुछ इस प्रकार से क्या होता है हमारे पास हाफ एडर होता है। यहाँ पे हमारे पास सम आता है, ये हमारे पास दो इनपुट होते हैं ए और बी, और यहीं से हमारा क्या होता है एक एंड गेट लगा होता है यहाँ पे, किसके लिए, कैरी के लिए। ये हो जाएगा हमारे पास, ये हमारा यहाँ पे कैरी के लिए एक एंड गेट लगा होता है, सी, ये हमारे यहाँ पे कैरी आती है। तो ये किस, कितने, कितने बिट की इनपुट को एक्सेप्ट करता है, तो ये हमारे कितने बिट की इनपुट को एक्सेप्ट करता है, दो बिट की इनपुट को एक्सेप्ट करता है ए और बी। तो यहाँ पे हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, दो बिट इनपुट को एक्सेप्ट करता है। और अगर बात करता हूँ मैं इसकी ट्रुथ टेबल की, हाफ एडर की, तो हाफ एडर में क्या होता है, यहाँ पे दो इनपुट जो होते हैं ए और बी। तो इनपुट क्या क्या हो सकते हैं, या तो जीरो जीरो या जीरो वन या वन जीरो या फिर वन वन। तो यहाँ पे जो सम होता है हमारे पास, जो सम और कैरी दो, तो हमारी कैरी हाई कब होती है, तो जब भी, यानी कि सम अगर बात करता हूँ मैं कैरी की, तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कैरी होती है वो हाई कब होती है, तो कैरी हमारी तभी हाई होगी जब दोनों इनपुट क्या होंगे, हाई होंगे। बाकी तीनों पे कैरी क्या होती है हमारी, जीरो होती है। और सम, आपको सम की भी कंडीशंस पूछी जाती है, जो सम जो होता है उसमें आउटपुट कब मिलता है, यानी कि जब दोनों इनपुट जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं तभी क्या मिलता है हमको, आउटपुट वन मिलता है। जब दोनों सेम होंगे तो आउटपुट जीरो मिलेगा। तो ये आपको साथ में ये इक्वेशंस भी, इसका जो ट्रूथ टेबल है ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो net present value is greater than zero, इसका मतलब क्या होगा। तो अगर आपका नेट परसेंट वैल्यू अगर जीरो से ज्यादा है, इसका मतलब क्या होगा, जो मान लेते हैं अगर हमारे पास ये कोई जीरो है, यानी कि अगर जीरो से अगर हमने बोला है कि कोई भी कंपनी या फिर हम किसी पर्सन की बात कर लेते हैं या फिर हम कंपनी लेकर के चलते हैं, अगर कोई भी कंपनी का हमने डिसाइड कर दिया अगर जीरो से कोई भी वैल्यू बढ़ी हुई, इसका मतलब क्या होगा, हमारा प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा। यानी अगर कोई भी हम रिक्वेस्ट भेजेंगे तो क्या करेगा, वो अपना प्रपोजल एक्सेप्ट माना जाएगा। अगर जीरो से कोई वैल्यू कम होगी तो वो क्या करेगी, प्रपोजल को डिक्लाइन कर देगी, यानी कि प्रपोजल को कैंसिल कर देगी। यानी कि नेट प्रेजेंट वैल्यू का मतलब अगर ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब क्या है, जीरो से ज्यादा होने का मतलब क्या है कि उसने हमारा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया है। और अगर हमारा यहाँ पे प्रपोजल जीरो से लेस होता है तो वो क्या कर देती है, रिजेक्ट कर देती है। तो यहाँ पे अगर net present value greater than zero होती है तो हमारा प्रपोजल एक्सेप्टेड माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, The distribution sub station mounted on a utility pole is called. जो हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड सब स्टेशन पे जो यूटिलिटी पोल होता है उसे क्या कहते हैं? ये हमारा पोल माउंटेड सब स्टेशन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियर रिएक्टर में जो रिफ्लेक्टर होते हैं वो किस चीज के बने होते हैं? तो जो आपका न्यूक्लियर रिएक्टर होता है उसमें जो रिफ्लेक्टर की बात करता हूं मैं, रिफ्लेक्टर, तो ये जो रिफ्लेक्टर होते हैं ये किसके बने होते हैं? हमारे पास बेरिलियम के बने होते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, is use to protocol for detection of transmission error. तो यहाँ पे हमारी जो ट्रांसमिशन एरर होती है उसको डिटेक्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कौन से प्रोटोकॉल का यूज करते हैं? तो ट्रांसमिशन एरर को डिटेक्ट करने के लिए हम साइक्लिक रिडंडेंसी कोड का यूज करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम किस पर लागू होता है? जो आपका फ्लेमिंग का जो बाएं हाथ का रूल है, यानी कि जो लेफ्ट हैंड रूल है, अगर बात करता हूं मैं फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड का, तो ये हमारा लागू होता है मोटर पर। और अगर बात करता हूं मैं फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल का, तो ये हमारा लागू होता है किस पर? जनरेटर पर लागू होता है। तो यहाँ पे हमारा से कौन सा पूछा गया है? फ्लेमिंग का राइट हैंड पूछा गया, तो ये किस पे लगता है? हमारा मोटर पे लगता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following insulator is selected for high voltage application. तो यहाँ पे हम कौन सा इंसुलेटर का यूज करते हैं हाई वोल्टेज के लिए? सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर का यूज करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और यहाँ पे जो पिन टाइप इंसुलेटर है इसका यूज कहाँ तक करते हैं अपन? 33 केवी तक इसका यूज कर यूज करते हैं, 33 केवी से ऊपर इसका यूज नहीं किया जाता है। और यहाँ पे हम स्ट्रेन इंसुलेटर का कहाँ यूज कर सकते हैं? तो स्ट्रेन इंसुलेटर का यूज करते हैं हम जो हमारे जहाँ पे क्या होता है हमको कर, कर्व होता है, जो कर्व जहाँ पे डेड एंड होता है वहाँ पे स्ट्रेन इंसुलेटर का यूज किया जाता है। अब अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, natural draft in steam power plant is provided by. जो आपका नेचुरल ड्राफ्ट होता है स्टीम पावर प्लांट में ये किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है? तो ये चिमनीज के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। जो हमारा जो थर्मल पावर प्लांट कहते हैं या स्टीम पावर प्लांट कहते हैं तो इसमें नेचुरल ड्राफ्ट होता है चिमनीज के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल गेट आर जो हमारे तीन बेसिक गेट होते हैं, जो बेसिक जो गेट होते हैं हमारे तीन, वो कौन कौन से होते हैं? एक होता है हमारे पास एंड, एक होता है हमारे पास एंड, दूसरा होता है और, और तीसरा क्या होता है नोट। तो हमारे ये क्या होते हैं, तीन बेसिक गेट होते हैं। और दो क्या होते हैं हमारे पास यूनिवर्सल गेट होते हैं। यूनिवर्सल गेट कौन कौन से होते हैं, एक होता है हमारे पास नैंड गेट होता है और एक हमारे पास नोर गेट होता है। तो ये दोनों क्या होता है हमारे पास यूनिवर्सल गेट होते हैं और तीन क्या होते हैं हमारे पास बेसिक गेट होते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, in Scott connection the teaser transformer operate on 0.866 of its rated. तो यहाँ पे जो टीजर ट्रांसफार्मर होता है ये हमारा 0.866% पे रेटेड ऑपरेट करता है। तो ये कि, किसका होता है, तो हमारा जो वोल्टेज होती है इसकी रेटेड वोल्टेज के 0.866% वोल्टेज पे ये क्या करता है हमारा ऑपरेट करता है, यानी कि छियासी परसेंट पे क्या करता है हमारा टीजर ट्रांसफार्मर छियासी, ये हमारा होता है 86.66% पे क्या करता है हमारा टीजर ट्रांसफार्मर ऑपरेट करता है रेटेड वोल्टेज से। तो यहाँ पे हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और अगर बात करता हूँ मैं स्कॉट कनेक्शन की, जो इस, तो स्कॉट कनेक्शन हमारा जो यूज होता है तो ये यूज क्यों किया जाता है, तो स्कॉट कनेक्शन का यूज किया जाता है थ्री फेज को किसमें, टू फेज, थ्री फेज को टू फेज में कन्वर्ट करने के लिए किसका यूज कर सकते हैं हम, कन्वर्ट करने के लिए हम टू फेज, थ्री फेज को टू फेज में कन्वर्ट करने के लिए स्कॉट कनेक्शन का यूज किया जाता है। और यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं, एक टीजर वोल्टेज होता है हमारे पास और एक मेन वोल्टेज होता है। तो यहाँ पे हमारे जो टीजर ट्रांसफार्मर का वोल्टेज होता है वो क्या करता है हमारे पास 90 डिग्री लीड करता है किससे, जो हमारा मेन ट्रांसफार्मर होता है उसके वोल्टेज से क्या करता है हमारे टीजर ट्रांसफार्मर का वोल्टेज लीड करता है 90 डिग्री से। और यहाँ पे स्कॉट कनेक्शन है, इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, तो इसका यूज हम जैसे इलेक्ट्रिक फर्नेस हो गया, उसके अलावा इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन हो गया, तो यहाँ इन जगह पे हम किसका यूज करते हैं, स्कॉट कनेक्शन का यूज करते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, which type of energy stored is only large scale storage method in use at present. तो यहाँ पे हमारा जो लार्ज, लार्ज स्केल स्टोरेज जो मेथड होता है उसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी स्टोर अभी प्रेजेंट में किस टाइप में यूज़ की जाती है, तो हमारा सबसे ज़्यादा प्रेजेंट टाइम में जो लार्ज स्टोरेज जो किया जाता है पोटेंशियल एनर्जी का किया जाता है पंप्ड हाइड्रो पावर प्लांट में। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। क्योंकि आपको बताया क्या होता है, जो हमारा हाइड्रो पावर प्लांट होता है उसमें क्या करते हैं हम जो पानी को स्टोर करते हैं तो किस फॉर्म में होता है, पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डाउनलोड करने का अर्थ क्या है। तो हम जो डाउनलोडिंग करते हैं तो इसका अर्थ क्या है, डाउनलोडिंग करने का अर्थ होता है हमारे जो कोई भी प्रोग्रामिंग डिवाइस होता है उससे क्या करना, पीएलसी में क्या करना, हमारा प्रो, जो प्रोग्राम है उसको स्थानांतरित यानी ट्रांसफर करना। यानी कि अगर हम मान लेते हैं हमारे पास पीएलसी क्या होता है, पीएलसी हमारे पास एक सॉफ्टवेयर होता है, पीएलसी हमारे पास एक सॉफ्टवेयर होता है। तो जब भी हम, हमने जो हमारा हमारा पीसी जो होता है, जो पीसी जो होता है कंप्यूटर, उसमें क्या करते हैं हम सीडी लगाते हैं। तो सीडी से क्या करते हैं, सीडी के अंदर ऑलरेडी सॉफ्टवेयर रहता है, तो हम क्या करते हैं उसको इंस्टॉल करते हैं हमारे कंप्यूटर के अंदर। तो वो क्या होता है कि किसी भी प्रोग्रामिंग डिवाइस जो होती है हमारी, तो वहाँ से क्या करते हैं हम पीएलसी के अंदर उसको क्या करते हैं ट्रांसफर करते हैं ना सीडी के थ्रू, तो उसी को हम क्या बोलते हैं डाउनलोडिंग करना बोलते हैं। तो ये क्या होती है हमारी प्रोग्रामिंग डिवाइस से पीएलसी में प्रोग्राम को स्थानांतरित करना यानी कि ट्रांसफर करना, यही हमारा डाउनलोडिंग कहलाता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट है from the following option identify the correct symbol for flood light. तो हमारे पास जो फ्लड लाइट का सिंबल होता है वो क्या होता है, तो ये हमारे पास जो फ्लड लाइट का सिंबल होता है वो इस प्रकार होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। आपसे जो है हर एग्जाम में जो है UPPCL में काफी सारे सिंबल्स पूछेगा, तो आप जितने भी सिंबल है इलेक्ट्रिकल में वो सारे सिंबल्स को देख के जाइएगा, तो आपको एक या दो क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर देखने को मिलेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following instrument has the same calibration in AC and DC. तो वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें एसी और डीसी दोनों पर सेम कैलिब्रेशन होता है, तो ये होता है हमारा इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं, अगर बात करता हूं मैं इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो यहाँ पे जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है जिसे हम टीडी से डिनोट करते हैं, तो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, तो ये हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट, इसे क्या लिखता हूँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट। तो इसके द्वारा क्या होता है हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोवाइड किया जाता है। और यहाँ पे अगर बात करूं मैं टीसी, जिसे क्या बोलते हैं हम कंट्रोलिंग टॉर्क बोलते हैं, तो कंट्रोलिंग टॉर्क हमारा किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, स्प्रिंग के द्वारा कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड किया जाता है। और टीडी जिसे हम डिफ्लेक्टिंग डैम्पिंग टॉर्क बोलते हैं, जो डैम्पिंग टॉर्क होता है हमारा यहाँ पे डैम्पिंग जो टॉर्क होता है ये किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, हम एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का हम इसमें यूज कर यूज करते हैं, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग। तो यहाँ पे आपको ये तीनों चीजें भी याद रखनी है। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट के कारण होता है, टीसी यहाँ पे स्प्रिंग कंट्रोल और damping torque air friction damping का इसमें यूज किया जाता है। साथ ही हमारे पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेट इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं इनका स्केल क्या होता है, नॉन लीनियर स्केल होता है, नॉन लीनियर। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है when transmission voltage is increase the line losses are. तो अगर हम ट्रांसमिशन वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं तो जो लाइन लॉसेस है वो क्या होता है, तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला पता होगा, W बराबर क्या होता है पी स्क्वायर अपॉन में V square cos square phi, और यहाँ पे क्या होता है हमारे पास रो एल अपॉन ए, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। तो अगर हम वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं तो हमारे जो W यानी कि लाइन लॉसेस है ये क्या होता है हमारे डिक्रीज हो जाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो अगला क्वेश्चन है If there is break in continuity of the circuit is called, अगर हमारे सप्लाई आ रही थी, जो भी सप्लाई आ रही थी, अगर वो सप्लाई हमारी टूट जाती है, यानी कि सप्लाई अगर हम कट हो जाती है तो वो कंटिन्यूटी हमारी ब्रेक हो जाती है, तो इस टाइम पे जो सर्किट होता है उसे क्या कहते हैं, सर्किट ओपन हो जाता है, यानी कि ओपन सर्किट बोलते हैं। अगर हमारी सप्लाई आना बंद हो जाएगी तो हम उसे क्या बोलते हैं, ओपन सर्किट बोलते हैं। यानी कि अगर कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाती है तो इसे क्या बोला जाता है, ओपन सर्किट। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a unipolar logic family use only device. जो हमारी यूनिपोलर लॉजिक फैमिलीज होती है वो कौन से डिवाइसेस का यूज करती है? तो यहाँ पे हमारी जो यूनिपोलर लॉजिक फैमिली होती है ये ओनली मॉसफेट डिवाइसेस को कंसीडर करती है। यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं डिजिटल आईसी का क्लासिफिकेशन की बात करूँ तो यहाँ पे डिजिटल आईसी जो है वो दो तरह की होती है, एक हमारी बाइपोलर होती है और एक यूनिपोलर होती है। तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ अगर डिजिटल आईसीज की, तो यहाँ पे डिजिटल आईसी जो होती है हमारे पास, इसका क्लासिफिकेशन की बात करूँ तो एक होती है हमारे पास बाई बाइपोलर और एक होती है हमारे पास यूनिपोलर। तो यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं बाइपोलर की, तो बाइपोलर फिर हमारे पास दो पार्ट में होते हैं, एक सेचुरेटेड होती है और एक अनसेचुरेटेड होती है। यहाँ से क्या होती है हमारे पास सेचुरेटेड और ये क्या होती है हमारे पास अनसेचुरेटेड। और यूनिपोलर की बात करूँ तो यूनिपोलर में क्या होती है हमारे पास मॉसफेट होता है। तो मॉसफेट में हमारे पास कौन कौन से आते हैं, जैसे एन मॉस हो गया, पी मॉस हो गया, सी मॉस हो गया। और सेचुरेटेड की बात करता हूँ तो सेचुरेट में कौन कौन से आते हैं, जैसे हमारा आर टी एल हो गया, डी टी, डी टी एल हो गया, डी सी टी एल हो गया, टी टी एल हो गया। तो ये हमारे सारे सेचुरेटेड में आते हैं। और जो अनसेचुरेटेड आईसीज में आती है हमारी कौन कौन सी आती है, शॉर्ट की आईसी होगी या फिर ई सी एल आईसी होगी। तो यहाँ पे ये हमारा पूरा आईसी का क्लासिफिकेशन होता है। तो हमारा यूनिपोलर जो होता है ये कौन सा होता है, मॉसफेट होता है। और मॉसफेट की बात करूँ तो मॉसफेट की फुल फॉर्म क्या होता है, metal oxide, metal oxide semiconductor field effect transistor. और यहाँ पे इसमें करंट का कंडक्शन जो होता है मॉसफेट में या तो मेजोरिटी के कारण होगा या माइनॉरिटी के कारण होगा, यानी कि ओनली एक ही चार्ज कैरियर के कारण यहाँ पे क्या होता है इसमें करंट का कंडक्शन होता है, यानी कि सिंगल चार्ज कैरियर के कारण इसमें करंट का करंट का करंट का कंडक्शन होता है। इसी कारण से इसे यूनिपोलर बोला जाता है। जबकि हमारा बीजेटी या फिर एफईटी हो गया तो इसमें क्या होता है, करंट का कंडक्शन माइनॉरिटी और मेजोरिटी दोनों के कारण होता है। इस कारण से इन्हें क्या बोला जाता है, बाइपोलर लॉजिक फैमिलीज में बोला, बाइपोलर लॉजिक फैमिलीज के अंतर्गत इन्हें रखा जाता है, क्योंकि इनमें करंट का कंडक्शन मेजोरिटी और माइनॉरिटी दोनों के कारण होता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, the quality of coal general received by cement plant in the country has ash content in the range of. तो जो सीमेंट प्लांट में जो हम कोल, कोल यूज कर, यूज करते हैं तो उसके द्वारा जो एश प्रोड्यूस किया जाता है वो कितने परसेंट, कितने परसेंट एश जो, जो है उस कोल के द्वारा उस को, कोयल के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है तो वो 30 से 40 परसेंट की रेंज में यूज़ किया जाता है। यानी कि वहाँ पे जो जो अगर कोयले की जितनी ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू होगी उतना ही क्या होगा, उसमें कम एस प्रोड्यूस होगा। यानी कि सबसे जो अच्छा अच्छा कोल होगा, यानी कि जिसकी कैलोरीफिक ज़्यादा वैल्यू होगी, यानी कि जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा, उसमें क्या होगा, उतना ही हमारा कम एश होगा। यानी कि सब, यानी कि सीमेंट प्लांट में किस तरह के कोल का यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पे हम अच्छे कोयले का यूज़ करते हैं, यानी कौन सा बिटुमिनस टाइप का हम यहाँ पे कोयले का यूज़ करते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के काम पर सीपीडब्ल्यूडी 2013 के निर्देशों के अनुसार पंखे के ब्लेड और छत के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमारे जो सीपीडब्ल्यूडी 2013 के रूल है तो उसके अकॉर्डिंग हमारी ये छत होगी, मान लिया हमने छत होगी, यहाँ पे हमारा क्या है पंखा लगा हुआ है, तो ये हमारी पंखे की ब्लेड होगी। तो इन पंखे की ब्लेड के बीच में, और ये हमारा मान लिया हमने यहाँ पे क्या है ये फर्श है, यानी कि फ्लोर है, तो यहाँ से इस फर्श से क्या पूछा आपसे, पंखे के ब्लेड और छत, तो यहाँ से आपको ये डिस्टेंस पूछी है, यानी कि ये हमारी क्या थी, छत थी, तो यहाँ पे ये हमारी छत थी, रूफ थी, तो इससे और पंखे के ब्लेड के सेंटर्स की जो दूरी है ये कितनी होनी चाहिए, 0.3 मीटर होनी चाहिए। और हमारा जो नीचे फर्श से जो डिस्टेंस होनी चाहिए पंखे के ब्लेड तक की, तो ये कितनी होनी चाहिए, ढाई मीटर होनी चाहिए, 2.5 मीटर इसकी हमारी डिस्टेंस होनी चाहिए। ये किसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं आपको, ये सीपीडब्ल्यूडी रूल के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the the instrument is the cheapest disregarding the accuracy. अगर हम यहाँ पे जो एक्यूरेसी है उसको नेग्लिजिबल कर दें, अगर हम एक्यूरेसी को कंसिडर नहीं करके चलते तो हमारे तो हमारे सबसे अच्छे जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जो सबसे सस्ते होते हैं, वो कौन से होते हैं, हमारे मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट होते हैं। यानी कि अगर हम एक्यूरेसी को कंसिडर नहीं करते हैं, यानी कि तो हमारे कौन से इंस्ट्रूमेंट सबसे सस्ते होते हैं, ये हमारे मूविंग आयरन होते हैं। लेकिन अगर हम एक्यूरेसी की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो एक्यूरेसी, हाईली एक्यूरेसी होती है, ये किसकी होती है, हमारी पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट की होती है। और हमारा जो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट होता है ये एसी और डीसी दोनों सप्लाई पर वर्क करता है, जबकि हमारा जो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट होता है ये ओनली डीसी पर वर्क करता है। इसी कारण से ये किसको, एवरेज वैल्यू को मेजर करता है। और हमारा मूविंग आयरन किसको मेजर करता है, आरएमएस वैल्यू को मेजर करता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, a K map of three variable contain cell. जो हमारे तीन वेरिएबल का जो के मैप है उसमें कितने सेल्स होंगे, तो इसका फॉर्मूला होता है टू की पावर एन। तो टू की पावर एन क्या होता है, नंबर ऑफ वेरिएबल्स। तो कितने, तीन वेरिएबल्स है, तो दो की पावर तीन कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, एक अल्टरनेटर में आर्मेचर रिएक्शन को एक काल्पनिक के बराबर माना जाता है। तो ये आपको पता है कि जब भी हम अल्टरनेटर में आर्मेचर रिएक्शन होती है उसे किससे डिनोट करते हैं, एक्स ए आर से डिनोट करते हैं। तो आर्मेचर रिएक्शन को किसके काल्पनिक माना जाता है, रिएक्टेंस के काल्पनिक माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका सही आंसर होगा। रिएक्टेंस के हम क्या, रिएक्टेंस के समान यानी कि रिएक्टेंस के इमेजिनरी हम इसको कंसिडर करते हैं, तभी तो हम इसको X A R X A R से डिनोट करते हैं, यानी कि आर्मेचर रिएक्ट आर्मेचर रिएक्शन का रिएक्टेंस।
अब चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सीआरओ के लिए एक ऊर्ध्वाधर एम्पलीफायर, जो वर्टिकल एम्पलीफायर होता है, के लिए डिजाइन किया जाता है। जो हमारा सीआरओ होता है उसमें जो वर्टिकल एम्पलीफायर होता है वो किसके लिए डिजाइन किया जाता है? तो हम सीआरओ में जो वर्टिकल एम्पलीफायर होता है ये हमारा निरंतर लाभ यानी कंटिन्यूअस गेन के लिए डिजाइन किया जाता है। अगर तो अगर बात करते हैं हम सीआरओ में तो वर्टिकल, वर्टिकल एम्पलीफायर की, तो ये हमारा डिजाइन किया जाता है कंटिन्यूअस गेन के लिए, यानी कंटिन्यूअस गेन प्राप्त करने के लिए सीआरओ में किसका यूज किया जाता है? वर्टिकल एम्पलीफायर का। अब बात करते हैं हम सीआरओ की, तो सीआरओ आपका कौन कौन सी क्वांटिटीज को मेजर कर सकता है? तो सबसे पहले सीआरओ एक हमारा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी कि डिजिटल इंस्ट्रूमेंट होता है, ये हमारा करंट को मेजर कर सकता है, वोल्टेज को मेजर कर सकता है, फेज डिफरेंस को मेजर करता है, कर सकता है, फेज एंगल को मेजर कर सकता है। लेकिन सीआरओ के द्वारा पावर को जो है वो मेजर नहीं किया जाता है, क्योंकि पावर क्या होती है हमारी एक नॉन लीनियर क्वांटिटी की कैटेगरी में आती है, इस वजह से इसको मेजर नहीं किया जाता है। और सीआरओ में जो हम लिसाजोस पैटर्न का जो यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम किसका यूज करते हैं? सीआरओ में एक लिसाजोस पैटर्न का यूज करते हैं। तो लिसाजोस पैटर्न जो यूज करते हैं तो उसके द्वारा हम किस किस चीज को फाइंड आउट करते हैं? तो लिसाजोस पैटर्न के द्वारा हम फ्रीक्वेंसी को फाइंड आउट कर सकते हैं और एक यहाँ पे फेस एंगल को फाइंड आउट कर सकते हैं, फेस एंगल। तो इन दोनों चीजों को किसके द्वारा फाइंड आउट कर सकते हैं? लिसाजोस पैटर्न के द्वारा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एससीआर में कितने टर्मिनल होते हैं? तो ये हमारा क्या होता है, एससीआर का सिंबल होता है, जहाँ पे ये हमारा एनोड होता है, ये कैथोड होता है और ये गेट होता है। तो कितने टर्मिनल होते हैं? तीन टर्मिनल, तीन टर्मिनल होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिंक्रोनस मोटर में रोटर वाइंडिंग किसके द्वारा एक्साइट की जाती है? तो हम सिंक्रोनस मोटर में जो एक्साइटेशन देते हैं वो किसके द्वारा देते हैं? डीसी के द्वारा हम एक्साइटेशन देते हैं। और डीसी में भी कितना वोल्टेज का यूज करते हैं हम? 100 से लेकर के 250 वोल्ट डीसी का हम यहाँ पे यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? एक्साइटेशन के लिए डीसी का यूज करते हैं तो 100 से 250 वोल्ट डीसी सप्लाई का हम 100 से 250 वोल्ट डीसी सप्लाई का यूज करते हैं एक्साइटेशन के लिए। चाहे मोटर हो चाहे डीसी, चाहे हमारा जनरेटर हो चाहे मोटर हो, दोनों में ही हम किसका यूज करते हैं? डीसी एक्साइटेशन का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, in three phase induction motor one phase is blow blown to protect the motor from this condition is use. तो हमारी जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है, अगर उसमें से हमारा एक फेज टूट जाता है यानी एक फेज ब्रेक हो जाता है, तो उस टाइम पे हमारी मोटर जो होती है वो क्या होती है, सिंगल फेसिंग हो जाती है। यानी कि अब क्या होती है, मोटर हमारी दो फेज पे चलने लगती है। जब हमारी मोटर दो फेज पे चलेगी तो क्या होगा, उसमें ये दोनों फेज में क्या होगा, उसकी रेटिंग, उसकी रेटिंग से क्या ज़्यादा क्या होगी, उसमें करंट फ्लो करेगी तो वो मोटर क्या होगी हमारी जल जाएगी। तो उस चीज़ से बचाने के लिए, यानी कि अगर हमारा सिंगल फेसिंग हो जाए तो उससे बचाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, सिंगल फेज प्रिवेंटर का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो यहाँ से आपको सबसे अच्छा कंडक्टर बताना है। तो सबसे अच्छा कंडक्टर कौन सा होता है हमारे पास? सिल्वर होता है।
यानी कि सिल्वर की जो कंडक्टिविटी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद हमारे सेकंड नंबर पे जो हमारे पास जो सबसे अच्छा कंडक्टर होता है ये कौन होता है, हमारे पास कॉपर होता है। और तीसरे नंबर पर हमारे पास गोल्ड होता है और चौथे पे क्या होता है, हमारे पास एल्यूमिनियम होता है। तो सबसे ज़्यादा कंडक्टिविटी सिल्वर की, फिर कॉपर की, फिर आती है गोल्ड की और फिर आती है एल्यूमिनियम की। तो सबसे अच्छा कंडक्टर कौन सा हो जाएगा हमारे पास, चांदी यानी कि सिल्वर। ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in PVC waterproof cable method wire is stretched from service pole to I screw bolt fix into the wall. तो यहाँ पे हम जो हम पीवीसी वाटरप्रूफ केबल होती है तो इसमें हम सर्विस पोल से और फिक्स्ड जो सर्विस पोल से लेकर के जो हमारी दीवार होती है तो वहाँ उसके बीच में हम कितने एस डब्ल्यू जी का जी आई वायर का यूज़ करते हैं, तो इसका इसमें हम आठ एस डब्ल्यू जी वायर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एज इट इज याद रखना है, ताकि ये क्वेश्चन आपको जब भी किसी अगर नेक्स्ट टाइम एग्जाम में आता है तो सेम क्वेश्चन आपका इसी प्रकार से ये क्वेश्चन आएगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। तो ये आपको डायरेक्ट याद रखने वाले क्वेश्चन है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है, A d'Arsonval in a d'Arsonval galvanometer an iron core is usually used between the permanent magnet pole face. This is used to. तो हमारा डी आर्सोनल गैल्वेनोमीटर जो होता है उसमें क्या करते हैं, हम आयरन कोर को प्लेस्ड करते हैं किसके बीच में, परमानेंट मैग्नेट के और पोल फेस के बीच में। तो आपको पता है कि जो आयरन जो होता है, आयरन क्या करता है, फ्लक्स को अपने अंदर से फ्लो करवाता है, यानी कि फ्लक्स पाथ फ्लक्स को अपने अंदर से इजीली फ्लो करवाता है। तो जब हम क्या करेंगे वहां पे कि जो अगर हमारा जो डी आर्सोनल गैल्वेनोमीटर होता है उसमें क्या होता है, एयर गैप होता है, तो उस एयर गैप में हम क्या करते हैं, फ्लक्स को आयरन कोर को रख देते हैं। तो जब आयरन कोर उसके अंदर रख देंगे तो क्या होगा, वहां से फ्लक्स डेंसिटी फ्लक्स ज्यादा से ज्यादा गुजरेगा, तो वहां से जो क्या होगा, उसकी फ्लक्स डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी। और जब अगर हमारी फ्लक्स डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी तो उससे क्या होगा, हमको डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो है वो क्या होगा, ज्यादा प्रोड्यूस होगा। तो ऑप्शन नंबर आप डी पढ़िए, ऑप्शन नंबर डी है हमारा flux density in the air gap become high thereby large deflecting torque is produce. तो क्या होगा, आयरन की कोर रखने से क्या होगा, वहां पे फ्लक्स डेंसिटी ज्यादा होगी, क्योंकि आयरन की कोर जो होती है क्या होती है, अपने अंदर से फ्लक्स को इजीली फ्लो होने देता है। तो आयरन वहां पे फ्लक्स डेंसिटी ज्यादा होगी, इस कारण से वहाँ डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो होगा वो भी ज्यादा प्रोड्यूस होगा फ्लक्स के कारण। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, field devices are connected to module for interfacing purpose. तो यहाँ पे हमारे जो फील्ड डिवाइसेस होते हैं ये कौन से मॉड्यूल से कनेक्ट होते हैं इंटरफेसिंग पर्पस के लिए। तो ये हमारे होते हैं जब भी हमको अगर कोई इंटरफेस देख, देखना है, यानी कोई भी अगर हमको आउटपुट देखना है तो किसका यूज करते हैं, फील्ड डिवाइसेस के किससे कनेक्ट करते हैं, फील्ड को आउटपुट से कनेक्ट करते हैं इंटरफेसिंग पर्पस के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, हाई ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी और हाई हाई रेसिस्टेंस के साथ बेलास्टिक गैल्वेनोमीटर की माप के लिए सबसे अच्छा उपयुक्त होता है। अब अभी मैंने आपको बताया था जो बेलास्टिक गैल्वेनोमीटर होता है ये हमारा किसके लिए यूज होता है, फ्लक्स डेंसिटी को मेजर करने के लिए, या फिर हम हिस्टेरेसिस लूप को बनाने के लिए, या फिर हम जो मैग्नेटिक जो हिस्टेरेसिस लूप बनाते हैं, या फिर उसके लिए हम किसका यूज करते हैं, बेलास्टिक गैल्वेनोमीटर का यूज करते हैं। लेकिन उसी बेलास्टिक गैल्वेनोमीटर को अगर हम हाई फ्रीक्वेंसी पर और हाई प्रतिरोध के हाई रेसिस्टेंस के साथ यूज करें तो इसका यूज किसके को मेजर करने के लिए किया जाता है फिर, तो ये हमारा कैपेसिटेंस को मेजर करने लग जाता है। अगर हम इसको हाई फ्रीक्वेंसी और हाई ऑसिलेशन से कनेक्ट कर देते हैं तो फिर ये हमारा कैपेसिटेंस को मेजर कर, करने लग जाता है। फिर ये हमारा जो हमारी जो बी एच कर्व होता है उससे उसको हम इससे डिजाइन नहीं करते और ना ही हम इससे फिर फ्लक्स डेंसिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जब भी अगर हाई ऑसिलेशन की बात करेगा और हाई रेसिस्टेंस की बात करेगा तो बेलास्टिक गैल्वेनोमीटर किसको मेजर करेगा, कैपेसिटेंस को। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिखाए गए चित्र में ये जो सिंबल दिया गया है ये आपको किसका है, तो आपको ये सिंबल किसका, स्टार डेल्टा स्टार्टर का। आपको यहाँ देख सकते हो यहाँ पे पहले डेल्टा बना हुआ है और उसके अंदर स्टार बना हुआ है, तो आपको सिंपली ये याद भी हो जाएगा ये स्टार डेल्टा स्टार्टर का सिंबल है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्केमिक ट्रिगर एग्जिबिट इफेक्ट। जो इस्केमिक ट्रिगर होता है ये किसके इफेक्ट को यहाँ पे प्रदर्शित करता है, यानी कौन से इफेक्ट को दर्शाता है। तो जो इस्केमिक ट्रिगर होता है हमारा ये हिस्टेरेसिस इफेक्ट को दर्शाता है, यानी कि हिस्टेरेसिस इफेक्ट को ये यहाँ पे दिखाता है, यानी कि प्रदर्शित करता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the time to open the circuit breaker contact is called. जो हमारा सर्किट ब्रेकर ओपन होता है, जब हमारा फॉल्ट होता है तो उस टाइम पे जो सर्किट ब्रेकर ओपन होने लगते हैं तो उस टाइम को क्या बोला जाता है, तो उस टाइम को बोला जाता है ओपनिंग टाइम। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और सर्किट ब्रेकर को क्या बोला जाता है, ऑन लोड स्विच भी बोला जाता है, क्योंकि ऑन सप्लाई पे वर्क करता है, इस वजह से इसको ऑनलाइन स्विच भी बोला जाता है। अगर बात करता हूँ मैं सर्किट ब्रेकर में, तो सर्किट ब्रेकर में क्या होता है हमारे पास, सर्किट ब्रेकर में तो यहाँ पे हमारे पास जो रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज होती है जिसे हम वी आर से डिनोट करते हैं, तो ये क्या होती है हमारे पास V M maximum voltage one minus cos T upon under root L C, और ये किसमें होती है हमारे पास, ये केवी में आती है। तो ये हमारे पास रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज का फॉर्मूला होता है। और यहीं पे अगर मैं ट्रिपल आरवी की बात करता हूँ, rate of rise of restriking voltage, तो इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास V M under root L C sine T under root L C under root L C, और इसकी यूनिट होती है हमारे पास केवी पर माइक्रो सेकेंड। ये हमारे पास इसकी यूनिट होती है। तो आपको यहाँ पे यूनिट भी याद रखनी है, यूनिट भी आपसे पूछी जा सकती है, किलो वोल्ट अपॉन में माइक्रो सेकेंड, ये ट्रिपल आरवी की यूनिट होती है। उसके अलावा यहाँ पे आपको पता होगा कि जो सर्किट ब्रेकर होता है इसमें जो मेकिंग करंट होती है ये क्या होती है, दो पॉइंट पाँच पाँच इंटू क्या होती है, ब्रेकिंग करंट होती है। तो ये फॉर्मूला भी आपको पता होगा।
अब चलें अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी ऑपरेटिंग परिस्थितियों में एक ट्रांसफार्मर निम्नलिखित नुकसान शून्य होता है। यानी कि अगर हमारा ट्रांसफार्मर नॉर्मली ऑपरेट कर रहा है तो उस कंडीशन में हमारे कौन से लॉसेस जीरो होंगे। तो आपको पता है ट्रांसफार्मर क्या होता है कि स्टेटिक डिवाइस होता है। तो ट्रांसफार्मर में हमारे जो भी फ्रिक्शन लॉसेस होते हैं या रोटेशनल लॉसेस होते हैं वो नहीं होते हैं। तो ऑपरेटिंग कंडीशन में क्या जीरो होंगे हमारे, फ्रिक्शन कह सकते हैं या हम रोटेशनल लॉसेस कह सकते हैं, ये हमारे क्या होंगे, जीरो होंगे। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। In a cable voltage stress is maximum, जो आपकी अंडरग्राउंड केबल होती है तो इसमें जो हमारा वो मैक्सिमम वोल्ट मैक्सिमम स्ट्रेस होता है ये किस पर होता है, तो ये हमारे इस प्रकार से क्या होती है हमारे पास, यहाँ से क्या होती है, ये हमारे पास केबल होती है और इसके ऊपर क्या होता है, ये इंसुलेशन होता है। तो यहाँ पे इसकी जो डिस्टेंस होती है कि कंडक्ट, जो केबल का जो कंडक्टर है, कंडक्टर से जो सेंटर के बीच की दूरी होती है, इसे हमने क्या लिया, स्मॉल डी बाई टू लिया, और इसी सेंटर से इंसुलेशन की जो डिस्टेंस है इसे हमने कैपिटल डी बाई टू लिया। तो यहाँ पे क्या हमारा अगर डिस्टेंस कम है, यानी कि ये वाली डिस्टेंस कम है, तो मैक्सिमम स्ट्रेस कहाँ पे होगा हमारा, कंडक्टर की सरफेस पे होगा, कंडक्टर सरफेस पे होगा। क्या होगा हमारा जी मैक्सिमम। और जो मिनिमम स्ट्रेस होता है यानी कि जी मिनिमम जो होता है वो कहाँ पे होता है हमारा, इंसुलेशन की सरफेस पे होता है, इंसुलेशन सरफेस पर होता है। तो यहाँ पे हमारा मैक्सिमम स्ट्रेस कहाँ होगा, वो कंडक्टर की सरफेस पे होगा। तो यहाँ पे हमारा जो जी मैक्स का फॉर्मूला आता है तो ये क्या होता है हमारे पास, two V small D log E capital D upon small D. यहाँ पे हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा कैपिटल डी अपॉन में स्मॉल डी। ये हमारे पास जी मैक्सिमम का फॉर्मूला होता है। और जो जी मिनिमम होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, two V capital D log E capital D upon small D. ये हमारे पास क्या होता है यहाँ पे जी मिनिमम का फॉर्मूला होता है। तो आपको ये दोनों फॉर्मूले भी याद रखने हैं, जी मैक्स और जी मिनिमम का। तो यहाँ पे अगर बात करता हूँ अब जो जी मैक्स और जी मिनिमम है इसका रेशियो क्या होता है, जी मैक्सिमम और जी मिनिमम का जो रेशियो होता है हमारे पास ये क्या होता है, capital D by small D, ये हमारे पास इसका रेशियो होता है। और यहाँ पे जो आपको जो केबल होती है अंडरग्राउंड केबल होती है, तो उसमें जो अलग-अलग लेयर्स का यूज़ करते हैं, तो अलग-अलग लेयर्स जो होती है वो उसको याद कैसे रखते हैं, तो ये होती है हमारे C I M B A S. तो ये हमारे पास याद करने का तरीका होता है इसको सिम्बस। तो सबसे पहले सबसे नीचे जो सबसे पहली लेयर होती है ये क्या होती है, सबसे पहले हमारा कंडक्टर होता है, फिर उसके बाद इंसुलेशन होता है, फिर एम का मतलब यहाँ पे मेटेलिक शीट होती है, उसके बाद यहाँ से बेडिंग की यूज़ की जाती है, फिर हमारी आर्मरिंग होती है, और फिर लास्ट में हमारी फाइनल टच जो होता है आउटर एटमॉस्फेयर से बचाने के लिए तो सर्वेइंग का यूज़ कर सकते हैं। तो यानी कि ये हमारे पास इसमें इंसुलेशन की लेयर्स होती है अंडरग्राउंड केबल में। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ पे इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, मैक्सिमम वोल्टेज स्ट्रेस का होता है हमारा कंडक्टर की सरफेस पर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the voltage regulation of an alternator is given by. तो आपको पता है कि जो वोल्टेज रेगुलेशन होता है ये क्या होता है हमारा, no load voltage, no load voltage minus full load voltage upon में क्या होता है हमारे पास फुल लोड वोल्टेज होता है, फुल लोड वोल्टेज। तो ये हमारे पास वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला होता है। तो इसे हम किस प्रकार से डिनोट करते हैं, तो वी आर जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, ई नोट नो लोड का वोल्टेज माइनस का फुल लोड का वोल्टेज वी अपॉन में फुल लोड का वोल्टेज वी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर सी देख सकते हो, E naught no load voltage minus full load voltage upon full load voltage. तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है insulation resistance is measured by. तो यहाँ पे हमारा जो इंसुलेशन का रेसिस्टेंस होता है वो किसके द्वारा मेजर किया जाता है, तो ये हमारा ये हमारा किसमें मेजर किया जाता है, किसमें मेजर किया जाता है, तो ये हमारा मेजर किया जाता है मेगा ओम में, क्योंकि हमारा इंसुलेशन का रेसिस्टेंस जो होता है ये जैसे मेगर के द्वारा मेजर किया जाता है। तो मेगर हमारा कितने रेसिस्टेंस को मेजर करता है, इंसुलेशन का रेसिस्टेंस होता है हमारा दस की घात पाँच ओम से, दस की घात पाँच ओम से जो ज़्यादा वाला रेसिस्टेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं, इंसुलेशन रेसिस्टेंस कहते हैं। तो ये किसमें होता है हमारा मेगा ओम में होता है और इसे मेगर के द्वारा मेजर किया जाता है। और यहाँ पे हमारा जो मेगर है ये किसके प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो ये हमारा इलेक्ट्रोडायनोमीटर के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। और मेगर की जो स्पीड होती है कितनी होती है, 160 आरपीएम मेगर की स्पीड होती है। और मैं यहाँ पे हमारा जो मेगर है, मेगर में कौन सी डैम्पिंग यूज़ की जाती है, तो इसमें हमारी एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का यूज़ किया जाता है। और साथ में स्प्रिंग कंट्रोल जो होता है, इस, इसमें जो कंट्रोलिंग टॉर्क है वो स्प्रिंग के द्वारा प्रोवाइड नहीं किया जाता है, लेकिन इसमें इस, जो कंट्रोलिंग टॉर्क है कोयल के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। और यहाँ पे हमारा मेगर जो है हंड्रेड वोल्ट सप्लाई पर ऑपरेट करता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है is a protective protective device that discharge excess voltage surge to ground. तो हमारा जो बहुत ज़्यादा एक्सेस वोल्टेज होता है उसको अर्थ में भेजने का काम कौन करता है, तो ये हमारा होता है सर्ज अरेस्टर। जो हमारा सर्ज अरेस्टर होते हैं तो यह क्या करते हैं, हमारा जो एक्सेस वोल्टेज सर्ज होता है उसको क्या कर देता है, डायरेक्ट ग्राउंड में सेंड कर देता है, यानी ग्राउंड में भेज देता है। तो यहाँ पे हमारा इसका ऑप्शन हो जाएगा सर्ज अरेस्टर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है the principle of operation of Ajax Watt furnace is that of transformer in which the in which replace by a close loop of molten metal. जो हमारी एजेक्स वॉट फर्नेस होती है तो उसमें ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसको किसके द्वारा रिप्लेस किया जाता है, तो मैं आपको डायग्राम बता के बता देता हूँ कि हमारी जो एजेक्स वोट होती है तो इसमें क्या होता है हमारे पास ये इस प्रकार से यहाँ पे हमारे पास एक ट्रांसफार्मर होता है। तो ट्रांसफार्मर की प्राइमरी साइड में तो हम क्या करते हैं सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं, तो यहाँ तो हम क्या देते हैं सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं। लेकिन जो सेकेंडरी साइड होती है तो सेकेंडरी साइड में हम क्या करते हैं यहाँ पे सेकेंडरी साइड में हम यहाँ पे एक चार्ज को फिल कर देते हैं दोनों तरफ कुछ इस प्रकार से क्या करते हैं हम, और इसके अंदर क्या करते हैं हम चार्ज को फिल कर देते हैं। तो ये हमारी किसके द्वारा रिप्लेस की जाती है, सेकेंडरी टर्न को रिप्लेस किया जाता है किसके द्वारा, closed loop molten molten metal के द्वारा किसको रिप्लेस कर दिया जाता है, हमारे जो ये सेकेंडरी वाइंडिंग है उसको रिप्लेस कर दिया जाता है। एजेक्स वोट, एजेक्स वोट हमारी जो फर्नेस होती है इसमें ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग को रिप्लेस कर दिया जाता है क्लोज लूप मोल्टेड मेटल के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर देख सकते हो आप, ऑप्शन नंबर हमारा सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ से अगला क्वेश्चन आता है, as per solar water heater shall meet the performance minimum efficiency level mention in. तो ये आपको जो आईएस कोड पूछा गया है तो ये आईएस कोड तो आपको डायरेक्ट याद होने चाहिए। तो यहाँ पे हमारा ये कौन सा आईएस कोड होता है, तो ये आईएस कोड होता है तेरह एक सौ उनतीस। तो तेरह एक सौ उनतीस आईएस कोड क्या, क्या होता है, हमारा सोलर वाटर हीटर की एफिशिएंसी से रिलेटेड होता है। अब चलें अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस इंसुलेटेड स्विच गियर में गैस एक उपरोक्त दबाव में प्रयोग की जाती है। तो हमारा जो गैस इंसुलेटेड स्विच गियर होता है तो उसमें कौन सी गैस को हम यूज करते हैं, तो वहाँ पे गैस इंसुलेटेड स्विच गियर में हम एस एफ सिक्स गैस का यूज करते हैं, क्योंकि ये क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी प्रॉपर्टी होती है, इसी कारण से हम इसका यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो अगला क्वेश्चन है, PLC has become popular because it perform function. जो पीएलसी है ये अभी आज के दिनों में हम जो भी इंडस्ट्रीज देखते हैं तो सारी इंडस्ट्रीज में क्या हो रहा है, हमारा पीएलसी स्काडा का यूज हो रहा है। तो पीएलसी स्काडा जो पॉपुलर हुआ है वो किसके कारण से हुआ है, तो ये इसका जो कारण है वो है timing and counting, counting function. तो इसका जो टाइमिंग और काउंटिंग फंक्शन है उसी के कारण जो हमारा पीएलसी जो आज इंडस्ट्रीज में बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, तो इसका फेमस होने का कारण है कि इसका टाइमिंग और टाइमिंग और काउंटिंग फंक्शन। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। अगर बात करता हूँ मैं पीएलसी की, तो पीएलसी की फुल फॉर्म क्या होती है, प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर इसकी फुल फॉर्म होती है। और जो आपका फर्स्ट पीएलसी जो बनाया गया था ये कौन सा बनाया गया था, जीरो एट फोर डेक मेली के द्वारा बनाया गया था 1969 में, यानी कि उन्नीस सौ उनसत्तर में। अगर आपसे फर्स्ट कॉमर्शियली पीएलसी पूछ ले तो आपका फर्स्ट कॉमर्शियली पीएलसी होता है 184, और ये आपका बनाया गया था माइकल ग्रेग बर्ग, ग्रेग बर्कले के द्वारा। और कब बनाया गया था, 1973 में बनाया गया था। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, the load factor is defined is the ratio of. तो जो हमारा लोड फैक्टर होता है, लोड फैक्टर तो ये होता है एवरेज लोड अपॉन में मैक्सिमम डिमांड। ये हमारा क्या होता है, लोड फैक्टर होता है, और इसकी वैल्यू हमेशा क्या होती है, एक से कम होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा, average load upon maximum demand.
अगले क्वेश्चन चलता है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में इलेक्ट्रिक आर्क द्वारा उत्पादित ऊष्मा लगभग कितना मान उत-, कितना उच्च तापमान उत्पादित करता है। जब हम इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में जो इन जो इलेक्ट्रिक आर्क के द्वारा जो टेम्परेचर प्रोड्यूस किया जाता है, जो टेम्परेचर उत्पन्न किया जाता है, तो वो टेम्परेचर कितना होता है? तो ये सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है, हाईएस्ट टेम्परेचर कितना होता है उसके द्वारा जो प्रोड्यूस किया जाता है पैंतीस हज़ार डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, the fuse is safety device used for the purpose of protection a circuit against. तो क्या होता है, ये हमारा जो फ्यूज जो होता है एक सेफ्टी, सेफ्टी डिवाइस होता है और ये हमसे किससे प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन देता है, तो ये एक्सेसिव यानी कि ओवर करंट से हमें प्रोटेक्शन देता है। फ्यूज किससे प्रोटेक्शन देता है, ओवर करंट से। तो ये हमारा किससे प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन देता है, ओवर करंट यानी कि एक्सेसिव करंट। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका सही आंसर होगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the source of emission of electron in CRT. जो हमारे सीआरटी में इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं वो कहाँ से निकलते हैं, जो, जो सीआरटी में इलेक्ट्रॉन्स का जो सोर्स होता है वो कहाँ से निकलते हैं, तो ये हमारे कैथोड ग्रिड से निकलते हैं। और कैथोड ग्रिड पे क्या होता है, हमारे पास बेरिलियम स्टोरियम ऑक्साइड कोटेड का कैथोड होता है, तो वहीं से हमारे क्या निकलते हैं, सीआरटी में इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं और इसी को क्या बोलते हैं, कैथोड का ग्रिड बोलते हैं। और यहाँ पे हमारा जो कैथोड ग्रिड होता है, इस कैथोड ग्रिड पे हम नेगेटिव सप्लाई देते हैं, यानी कि इस पे हम नेगेटिव सप्लाई देते हैं। और जो हमारी C R, C R T में जो स्क्रीन होती है उस स्क्रीन को हम कौन सा मटेरियल भरा होता है, तो उसमें फॉस्फर मटेरियल भरा होता है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, डीपीटीआर एक बिट रजिस्टर है। जो आपका डीपीटीआर, डीपीटीआर है, यानी कि डीपीटीआर का मतलब होता है डाटा पॉइंटर। इसका डीपीटीआर की फुल फॉर्म क्या होती है, डाटा पॉइंटर। यानी कि जो डाटा पॉइंटर होता है ये आपका कितने बिट का रजिस्टर होता है, 16 बिट का एक रजिस्टर होता है। और ये कौन सा रजिस्टर होता है, एक यूजर एक्सेसिबल रजिस्टर होता है आपका, यानी कि यूजर इसको एक्सेस कर सकता है। यानी कि या तो हम इसको 16 बिट लिख सकते हैं या, या फिर ये कितना होता है, 16 बिट को क्या भी लिख सकते हैं हम, 2 बाइट भी कह सकते हैं। यानी कि अगर 16 बिट ऑप्शन में ना होता, अगर 2 बाइट होता तो फिर हम 2 बाइट को यहाँ पे टिक करते हैं। यानी कि 16 बिट कितने बाइट के बराबर होता है, तो 2 बाइट के बराबर बरा-, होता है, क्योंकि हमारा 8 बिट जो होता है वो 1 बाइट के बराबर होता है। तो डीपीटीआर हमारा क्या है, 16 बिट का एक रजिस्टर है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, load factor of a power station is generally. तो अभी मैंने आपको बताया जो लोड फैक्टर होता है वो हमेशा क्या होता है, एक से कम होता है। और लोड फैक्टर जो होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, average load upon maximum demand, ये हमारे पास इसका फॉर्मूला होता है। और ये हमेशा लेस देन यूनिट यानी कि एक से कम होता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो अगला क्वेश्चन है, In which method we can calculate the net annual return as percentage of capital investment. तो हमारा वो कौन सा मेथड है जिसमें कि एनुअली जो हम परसेंटेज जो कैपिटल एनुअली रिटर्न है उसको परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं कैपिटल इन्वेस्टमेंट के ऊपर। तो ये हमारा रिटर्न या इन्वेस्टमेंट मेथड होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। जो हमारा रिटर्न और इन्वेस्टमेंट मेथड होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मेथड होता है, इसी पे क्या करते हैं हम, जो हमारा एनुअल रिटर्न होता है उसको हम परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं कैपिटल इन्वेस्टमेंट पर। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ किस पर निर्भर करता है? तो हमारा जो डीसी जनरेटर होता है, ये डीसी जनरेटर में जो हमारा ईएमएफ प्रोड्यूस होता है तो ये किस पे निर्भर करता है? समांतर पाथ की संख्या पर। जो हमारे जो पैरेलल पाथ होते हैं, जो हमारा ईबी जिसे हम ई ई लिखते हैं, जो ई बी क्या होता है हमारे पास Z N P five upon में ए इंटू साठ, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। तो ये किस पे डिनोट करता है? हमारा ए बराबर क्या होता है यहाँ पे पी होता है, नंबर ऑफ पैरेलल पाथ होता है। तो ये किस पे डिपेंड करता है? हमारे हमारा यहाँ पे नंबर ऑफ पैरेलल पाथ की संख्या पर डिपेंड करता है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोयले का कैलोरीफिक मान उच्चतम होता है? तो हमारा वो कौन सा कोयला होता है जिसका कैलोरीफिक मान सबसे ज्यादा होता है? तो यहाँ पे सब बात करता हूँ मैं, सबसे पहले आता है हमारे पास एंथ्रासाइड। जो एंथ्रासाइड है ये हमारे पास आता है यहाँ पे पहले नंबर पे, जो दूसरे नंबर पे होता है ये बिटुमिनस होता है, और तीसरे नंबर पे होता है लिग्नाइट, और चौथे पे क्या होता है हमारे पास पीट होता है। तो जो एंथ्रासाइड होता है इसमें क्या होता है, जो कार्बन कंटेंट होता है, यानी कार्बन कंटेंट जितना ज्यादा होगा उतना ही उसकी क्या होगी, कैलोरीफिक वैल्यू होगी। तो इसमें कार्बन कंटेंट कितना होता है, लगभग 80% के आसपास इसमें कार्बन कंटेंट होता है। उसी प्रकार बिटुमिनस की बात करें तो इसमें कितना होता है, 60 से लेकर के 80% के बीच में कार्बन कंटेंट होता है। और जो लिग्नाइट होता है तो इसमें होता है हमारा 40 से लेकर के 60% के बीच में इसमें कार्बन कंटेंट होता है, और इसमें कितना होता है, लेस देन 40% कार्बन कंटेंट होता है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा कार्बन कंटेंट कौन से कोयले में होता है, तो ये हमारा एंथ्रासाइड में होता है। इसी वजह से कार्बन जो इसमें जो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो भी सबसे ज़्यादा होती है। तो हम जो थर्मल पावर प्लांट में जो यूज़ करते हैं वो कौन सा बिटुमिनस कोयला का यूज़ करते हैं, क्योंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा कौन सा कोयला पाया जाता है, बिटुमिनस कोयला पाया जाता है। तो यहाँ पे तो अगर आपसे थर्मल पावर प्लांट में पूछ ले कौन सा कोयला यूज़ करते हैं तो यहाँ पे हम बिटुमिनस का यूज़ करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू किसकी होती है, एंथ्रेसाइट की होती है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है सिलिकॉन बायलैटरल स्विच कंपेराइजर। जो हमारा सिलिकॉन बायलैटरल स्विच होता है ये किससे बना होता है? तो हमारा सिलिकॉन बायलैटरल स्विच जो बना होता है दो सिलिकॉन के यूनिलैटरल स्विच को मिला करके बनाया जाता है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, दो आइडेंटिकल सिलिकॉन यूनिलैटरल स्विच।
यानी क्या हम यहाँ पे क्या करते हैं, एस यू एस, इसे हम एस यू एस से डिनोट करते हैं शॉर्ट फॉर्म में। तो जो हमारा सिलिकॉन बाइलेटरल स्विच जो होता है ये किससे बना होता है, दो आइडेंटिकल सिलिकॉन यूनिलेटरल स्विच को मिला करके हम क्या बनाते हैं, सिलिकॉन बाइलेटरल स्विच बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर होगा। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, a series reactor are install at a strategic location of a power system to. तो जब हम सीरीज रिएक्टर लगाते हैं पावर सिस्टम में स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर, तो ये क्यों लगा क्यों लगाते हैं? तो ये हम इस वजह से लगाते हैं जो हमारा जो फॉल्ट का लेवल होता है उस फॉल्ट लेवल को ये क्या कर देता है, डाउन कर देता है, यानी कि फॉल्ट लेवल को एक स्विच गियर की कैपेसिटी तक ले आता है डाउन करके। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, brings down the fault level within the capacity of switch gear. Option number A हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the maximum possible short circuit current in fuse is called. तो जो हमारी मैक्सिमम शॉर्ट सर्किट करंट होती है उसे क्या कहते हैं, फ्यूजिंग पीक पॉइंट कहते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा, मैं आपको डायग्राम के थ्रू बता देता हूँ, ये क्या होती है हमारे पास, ये ये हमारे पास यहाँ पे ये क्या होती है हमारे पास कट ऑफ करंट होती है, कट ऑफ करंट। और मान लिया हमने यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास फॉल्ट अकर हुआ है हमारे पास, तो यहाँ पे हमारे पास ये फॉल्ट होने से पहले का टाइम जो होता है, ये ये टाइम क्या कहलाता है हमारे पास, ये कहलाता है हमारे पास प्री आर्किंग टाइम। और फॉल्ट होने के बाद का टाइम क्या कहलाता है हमारे पास, आर्किंग टाइम कहलाता है। तो यहाँ से आपसे क्या पूछा गया है, यानी कि ये क्या हो, यहाँ पे हमारा फॉल्ट हुआ था, ये फॉल्ट हुआ है, लेकिन अभी भी क्या हमारा फ्यूज मेल्ट नहीं हुआ है, यानी कि हमारा फ्यूज कुछ एक्स्ट्रा हाई करंट फ्लो करती है उसको तो सहन कर सकता है, लेकिन जैसे जैसे हमारी करंट बढ़ती गई बढ़ती गई और एक हमारी एक मैक्सिमम करंट आ गई, यानी कि अब अगर हमारी इस कट ऑफ करंट से ज़्यादा करंट फ्लो करेगी फ्यूज में तो फ्यूज क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो ये हमारी क्या होती है, कट ऑफ करंट होती है, और यही हमारा क्या होता है, फ्यूज का पीक करंट होती है, यानी कि शॉर्ट सर्किट करंट हमारी किससे रिलेट करती है, फ्यूजिंग पीक करंट से रिलेट करती है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा धारा प्रकृति के आधार के अनुसार डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का एक प्रकार है। तो आपको पता है हम करंट के आधार पर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक एक तो होता है हमारा डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और एक होता है हमारा एसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो यहाँ पे हमारा ये हम किसके बेसिस पे करते हैं, करंट के बेसिस पर करते हैं। तो यहाँ पे हमारा कौन सा उसका एक प्रकार हो जाएगा, एसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये पिचहत्तर क्वेश्चन है जो हमने इस वीडियो में डिस्कस किए, बाकी के जो रिमेनिंग पिचहत्तर क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं उन पिचहत्तर क्वेश्चन को हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे, यानी पार्ट टू के अंदर हम उस बचे हुए पिचहत्तर क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल में पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आपको आगे आने वाले और भी पेपर का सॉल्यूशन का वीडियोस आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।